Hello friend, welcome back to my channel. तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम YouTube के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर के बारे में बात करेंगे जिसकी जानकारी ना होने की वजह से हम लोगों को बहुत नुकसान होता है। दोस्तों, YouTube का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है, लेकिन फिर भी 90% लोगों को इसके बारे में पता ही नहीं है और वो इसका ठीक से यूज़ ही नहीं कर पाते। दोस्तों, हम लोग वीडियो बनाते हैं, वीडियो पे बहुत मेहनत करते हैं, टाइटल अच्छा लगाते हैं, थंबनेल अच्छा बनाते हैं, डिस्क्रिप्शन अच्छा लिखते हैं, टैग्स अच्छे लगाते हैं, उसके बाद भी हमारी वीडियोज़ पर व्यूज़ क्यों नहीं आते? कभी आपने सोचा है दोस्तों? क्योंकि हम जब वीडियो अपलोड करते हैं ना, उसी टाइम हम बहुत बड़ी एक मिस्टेक कर देते हैं। फ्रेंड्स, जो बड़े बड़े यूट्यूबर्स होते हैं ना, वो इस फीचर का ही यूज़ करके अच्छी तरह से इसका लाभ लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आपको देखिए हमारे फ़ोन की स्क्रीन यहाँ पर दिख रही है और मैं आज आपको ठीक से समझाऊंगा और उसके बाद जब भी आप वीडियो अपलोड करेंगे ना तो आपके वीडियो पर व्यूज़ आएंगे ही आएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं अपने YouTube स्टूडियो को खोल लेता हूँ और यहाँ पर मैं आपको बताऊँगा कि हम YouTube पर वीडियो अपलोड करते वक्त कितनी बड़ी गलती कर देते हैं जिसका हमें खामियाजा भुगतना पड़ता है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये एक चैनल है, यहाँ पर मैंने इसको ओपन कर लिया YouTube स्टूडियो पर आपको दिखाने के लिए। अब देखिए यहाँ पर मैं कंटेंट में चला जाता हूँ और यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। देखिए मैंने वीडियो पर ये मैं यहाँ एडिट कर देता हूँ, ठीक है। अब ये उस तरह से यहाँ पर हो जाएगा। जब हम वीडियो अपलोड करते हैं ना तो देखिए यही सारे फीचर्स हमारे पास आते हैं, जैसे कि टाइटल, डिस्क्रिप्शन है ना, विजिबिलिटी, ऑडियंस। अब देखिए आप टाइटल अच्छा लगाते हैं, टाइटल आप बहुत अच्छा देते हैं, आप डिस्क्रिप्शन भी बहुत अच्छा लिखते हैं, ठीक है, और आप थंबनेल वगैरह भी बहुत अच्छा बना लेते हैं। अब मिस्टेक कहाँ पर होती है, गलती कहाँ पर होती है फ्रेंड्स? देखिए यहाँ पर जो आपको ये ऑप्शन दिखता है ना विजिबिलिटी, ये मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। देखिए विजिबिलिटी, तो यहाँ पर देखिए तीन ऑप्शन आते हैं friends, public, unlisted and private. दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है और YouTube भी इसके बारे में आपको बताता है कि आप इस फीचर का यूज़ कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले तो हम ये समझ लेते हैं कि ये तीन फीचर्स आखिर है क्या, क्योंकि जब तक इनके बारे में पता नहीं चलेगा ना तब तक आप इनका ठीक से यूज़ कर नहीं पाएंगे। तो दोस्तों देखिए, जब हम वीडियो अपलोड करते हैं तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले पब्लिक के ऊपर टिक करते हैं और वीडियो पब्लिश कर देते हैं। अब इसका नुकसान क्या होता है फ्रेंड्स? दोस्तों पब्लिक पे टिक करने का मतलब ये होता है, जैसे हमने वीडियो बनाई वो डायरेक्ट पब्लिक के लिए चली गई। अब मान लीजिए हमने कोई टेक्निकल सब्जेक्ट के ऊपर हमने वीडियो बनाई है और YouTube को अभी तक पता ही नहीं, क्योंकि YouTube को ना एक से दो घंटे लग जाते हैं किसी भी वीडियो को समझने के लिए कि वो किस टाइटल या किस सब्जेक्ट पे बेस्ड है, ठीक है। और वो क्या करता है, मान लीजिए टेक्नि-, टेक्निकल की आपकी वीडियो है और वो चारों तरफ इंप्रेशंस डालने लग जाता है। अब कोई न्यूज़ पसंद करता है, कोई कॉमेडी पसंद करता है, कोई कुछ पसंद करता है, कोई स्पोर्ट्स पसंद करता है, उनके पास जा रही है टेक्निकल की थंबनेल, आपकी टेक्निकल वीडियो, तो वो उसको क्यों देखेंगे, नहीं देखेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले तो हमें क्या करना है, जब भी आप वीडियो अपलोड करें तो पब्लिक को ना करें, ठीक है, पब्लिक को ना करें, ये आपको हमेशा याद रखना है। अब सेकंड नंबर पे चलिए बात करते हैं हम, दूसरा ऑप्शन है प्राइवेट, ठीक है। प्राइवेट क्यों करते हैं हम दोस्तों? प्राइवेट का मतलब ये होता है कि हमारी वीडियो जो है वो पब्लिश नहीं हुई है और ना ही वो YouTube के पास अभी तक पहुंची है, वो सिर्फ आप ही के पास तक है। और ये इसलिए हम यूज़ करते हैं आमतौर पर कि वीडियो को आप जब अपलोड करते हैं ना तो कहीं उसके अंदर कॉपीराइट कंटेंट तो नहीं है, कभी उसके अंदर कुछ एरर तो नहीं है, तो YouTube आपको बता देता है एक से दो घंटे का वेट करने के लिए। तो आप इस प्राइवेट को भी कर सकते हैं, लेकिन इसको भी आप इग्नोर कीजिएगा, ठीक है। अब तीसरा जो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट जो एक फीचर है ना, वो है ये अनलिस्टेड। इसके बारे में आपको कोई नहीं बताता फ्रेंड्स, ये अनलिस्टेड बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है YouTube का। जब भी आप वीडियो अपलोड करते हैं ये तीनों फीचर आपके सामने आते हैं, लेकिन आप इनको इग्नोर कर देते हैं और ख़ास तौर पे इस अनलिस्टेड को। दोस्तों अब अनलिस्टेड का काम क्या होता है इसको हम समझ लेते हैं। दोस्तों अनलिस्टेड का मतलब ये होता है कि आपने वीडियो बनाई, वीडियो YouTube पर डाल दी, ठीक है, आपने उसको अनलिस्टेड यहाँ पर ये सेलेक्ट कर दिया। अनलिस्टेड करने का मतलब अब ये होता है कि आपकी वीडियो अपलोड हो गई है और YouTube के सर्वर में भी चली गई है, यानी कि YouTube के जो एल्गोरिदम है ना वो आपकी वीडियो को सर्च करेगा, वो देखेगा। आपको क्या करना है, अनलिस्टेड करके एक से दो घंटे अपनी वीडियो छोड़ देना है, और अगर नहीं तो आधे से आधा घंटा तो कम से कम इसको छोड़ना ही है। तो आधे घंटे के अंदर YouTube आपकी वीडियो को जो है वो सर्च करेगा, उसकी एल्गोरिदम उसको मतलब सर देखेगी कि आपकी जो वीडियो के अंदर जो कंटेंट है, क्योंकि आपका टाइटल होगा, थंबनेल होगा, डिस्क्रिप्शन होगी, वो सब कुछ देख के उसको पता चल जाएगा कि हाँ ये टेक्निकल की चीज़ है या ये कॉमेडी की चीज़ है। तो जब एक घंटे बाद जब वापस आके जब आप यहाँ पर आके इसको पब्लिक करेंगे ना, तो YouTube को अब पता है कि ये वीडियो किस कंटेंट पे बेस्ड है, तो डायरेक्ट उन्हीं लोगों के पास ये वीडियो जाती है। तो जब डायरेक्ट उन लोगों के पास जाएगी, क्योंकि उनके इंटरेस्ट की चीज़ है ये, तो वो इस वीडियो पे क्लिक करेंगे ही करेंगे और आपकी वीडियोस के ऊपर व्यूज़ जो हैं वो आने लग जाते हैं। तो दोस्तों हम सबसे बड़ी गलती वीडियो अपलोड करते वक्त यही करते हैं, और ये जो तीन ऑप्शन है ना, इनको हम इग्नोर करके सिर्फ पब्लिक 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 करके हम वीडियो अपलोड कर देते हैं और इसका खामियाजा हमें भुगतना पड़ता है। और अगर आपका नया चैनल है तो इससे आपको बहुत नुकसान होता है। तो फ्रेंड्स ये थी आज की जानकारी कि हमें कभी भी जब भी आप वीडियो अपलोड करें तो आपको हमेशा यहाँ अनलिस्टेड पर एक घंटे तक करके इसको छोड़ देना है और एक घंटे बाद आकर इसको पब्लिश करना है। वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताना। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करना, अपने दोस्तों फैमिली के साथ इसे शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। हम आपके लिए YouTube से जुड़ी हुई ऐसी ऐसी अच्छी अच्छी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन लेकर आते रहेंगे। तो अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर से एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।